अब आ जाते हैं लास्ट स्टेप है तेरा ये Electron Transport System, ETS बोलते हैं इसी को, या और दूसरा इसके साथ एक और लिंक रहता है Oxidative Phosphorylation. तो metabolic pathway in which the NADH जो है, NFADH जो है आर ऑक्सीडाइज्ड, और ऑक्सीडाइज होता है किसके थ्रू, इलेक्ट्रॉन्स के through, are passes, electron are passes from the one carrier to another carrier, और ड्यूरिंग that electron transport क्या होता है, प्रोटॉन पंप होने लगता है, जिससे एक प्रोटॉन मोटिव फोर्स बनता है, इसको बोलते हैं प्रोटॉन ग्रेडियंट, और इस प्रोटॉन ग्रेडियंट्स की वजह से एटीपी बनता है। एक बार हम लोगों ने और बनाया था केमोऑस्मोटिक थ्योरी, फोटोसिंथेसिस में जाकर देख सकते हो पीछे। केमोऑस्मोटिक थ्योरीज में भी क्या होता था, जब उसमें P S one, P S two के बीच में जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होता था, प्रोटॉन पंप होता था और प्रोटॉन ग्रेडियंट बनता था, और उससे क्या होता था, एटीपी का सिंथेसिस करता था, साथ में NADPH भी सिंथेसिस करता था। तो वही Electron Transport Systems क्या हो गया, is a metabolic pathway present in inner mitochondrial membranes through which the electrons क्या होता है, passes from one carrier to another carrier, और इस कैरियर्स के थ्रू क्या होगा, प्रोटॉन पंप होता है, प्रोटॉन मोटिव फोर्स क्रिएट होता है, और इससे एटीपी का सिंथेसिस होने लगता है। ठीक है, देख अब हम प्रोटॉन मोटिव मतलब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट कैरियर पढ़े, जैसे ये हम लोग को पढ़ना है, तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये कॉम्प्लेक्स ए, कॉम्प्लेक्स दो, ये दो है यहाँ पे, और कॉम्प्लेक्स थ्री एंड फोर, ये चार टोटल कॉम्प्लेक्स है, और ये पांचवा कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं एटीपी को। तो ये कॉम्प्लेक्स में कौन-कौन से कैरियर है पहले उसको देख लेते हैं। तो कॉम्प्लेक्स वन का नाम होता है एनएडीएच डिहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स, और इसमें जो कैरियर होता है एफएमएन और आयरन सल्फर होता है। उसी तरह से कॉम्प्लेक्स टू जो होता है स्मॉलेस्ट कैरियर होता है, इसको बोलते हैं सक्सिनेट डिहाइड्रोजनेज। इसमें कैरियर कौन-कौन है इलेक्ट्रॉन्स का, एफएडीएच और एफ आयरन सल्फर ही होता है। उसके अलावा कॉम्प्लेक्स थर्ड जो होता है इसको बोलते हैं साइटोक्रोम सी रिडक्टेज, ठीक है, और इसमें जो कैरियर होता है तुम्हारा साइटोक्रोम बी और सी वन, बी और सी वन। उसी तरह से साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज जो होता है तो साइटोक्रोम ए से ए थ्री कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं इसको, इसमें आयरन और कॉपर एज ए कैरियर होता है तुम्हारा। कॉम्प्लेक्स फोर जो होता है एक्चुअली में इसका नाम है एटीपी सिंथेटेज, और F naught F one particle जो होता है वो बनाता है कॉम्प्लेक्स फोर, जो कि एटीपी सिंथेसिस करेगा। यहाँ पे क्या होता है, एटीपी का, एटीपी का सिंथेसिस होगा यहाँ पे। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं ना? चलो देख, अब इस कैरियर के अलावा भी कुछ कैरियर है, जैसे यहाँ पे देख ये अदर कैरियर में क्या होगा, यू क्यू हो गया, इबिक्विटिन्स कहते हैं इसको, इबिक्विनिन सॉरी, और साइटोक्रोम सी, ये भी कुछ कैरियर होता है जो कि मोबाइल है, ध्यान रखना, मोबाइल कैरियर। और कॉम्प्लेक्स टू जो होता है ये लिंक्ड विद टीसीए और ETS Electron Transport Systems और ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड के बीच में लिंक होता है। It is associated with the inner mitochondrial membrane के साथ एसोसिएटेड होता है, ठीक है, इस पॉइंट्स को भी ध्यान रखना।
देख एक जस्ट ओवरव्यू देख लेते हैं। देख इधर एकदम ओवरव्यू, यहाँ पे देखो ये कॉम्प्लेक्स वन, ये कॉम्प्लेक्स टू, ये कॉम्प्लेक्स थ्री। जब इनसे क्या होता है, एनएडीएच जो था अल्टीमेटली इसी का क्या होने वाला है, रिडक्शन होता है, नहीं सॉरी ऑक्सीडेशन होता है। तो ऑक्सीडेशन के थ्रू क्या करता है, देख ये तो चलो इसने प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन दे दिया, अब ये प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन जब पास करता है तो देख ये प्रोटॉन जो है इस कहाँ से, ये है तेरा मैट्रिक्स, ये है मैट्रिक्स, इस मैट्रिक्स से प्रोटॉन को पंप कर दिया कहाँ पे, आउटर मेम्ब्रेन। फिर उसके बाद यूबिक्विटिन, यूबिक्विटिन से यहाँ पे जब पास होता है तो ये भी देख एक प्रोटॉन पंप कर रहा है, फिर ये भी जो कॉम्प्लेक्स फोर्थ है ये भी प्रोटॉन पंप कर रहा है, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पे दो दो चार दो छः प्रोटॉन यहाँ पे जमा हो गया। तो यहाँ पे प्रोटॉन का ग्रेडियंट क्या होने लगता है, बढ़ने लगता है, हाई प्रोटॉन ग्रेडियंट, और नीचे क्या होता है, लो प्रोटॉन ग्रेडियंट रह जाता है। जब हाई से लो, यहाँ पे देख दो प्रोटॉन कहाँ से, हाई प्रोटॉन ग्रेडियंट से लो प्रोटॉन ग्रेडियंट की तरफ मूव करता है, तो लो प्रोटॉन ग्रेडियंट्स की तरफ, तब इसी टाइम पे क्या होता है, एटीपी का सिंथेसिस होता है। तो देख यहाँ से यहाँ तक यही बोलते हैं Electron Transport System, और ये जो लास्ट वाला जो स्टेप है जिसमें एटीपी सिंथेसिस हो रहा है, ये Oxidative Phosphorylation. तो अभी तक देख मैंने तुम्हें बोला था कि एटीपी का सिंथेसिस दो तरह से होता है, एक डायरेक्ट, तो डायरेक्ट को बोला था हम लोगों ने सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन, और ये है ऑक्सीडेटिव लेवल फॉस्फोराइलेशन। यहाँ पे क्या होता है, ये Oxidative Phosphorylation, Oxidative Phosphorylation, तो ये Oxidative Phosphorylation हो रहा है, क्लियर है। तो Oxidative Phosphorylation के थ्रू ये बनता है तुम्हारा एटीपी, ओके। तो इसको ध्यान में रख लेना हम लोग का, ठीक है। तो चलो ये था <clears throat> ओवरव्यू। अब इसी को देख डिटेल में, तो अभी मुझे ये भी एक्सप्लेन करना है कि कैसे एक एनएडीएच जो है, ये वाला, ये वाला चीज एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि कैसे एक एनएडीएच जो है तीन एटीपी बनाता है और कैसे एक एफएडीएच दो एटीपी बनाता है तुम्हारा, ठीक है। उसका भी एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा मुझे। तो अगर ओवरऑल तुम्हारे दिमाग में आ गया होगा कि यही एनएडीएच जो बना था किसमें, glycolysis में या लिंक रिएक्शंस में, ठीक है, इन सब का क्या होता है यहीं पे ऑक्सीडेशन। ये सब कहाँ से आया, एनएडीएच ये सब कहाँ से आया है, तो glycolysis के थ्रू आया होगा, ग्लाइको, glycolysis के थ्रू आया होगा, या लिंक रिएक्शंस के थ्रू आया होगा, या टीसीए साइकिल्स के थ्रू आया होगा। तो इसी का ऑक्सीडेशन होता है, तो इससे क्या होता है, ये प्रोटॉन पंप हो रहा है, प्रोटॉन पंप हो रहा है, प्रोटॉन पंप हो रहा है, और ये एक मैट्रिक्स है और ये इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन होता है। तो यहाँ पे कैरियर में मैंने क्या बोला था, एफएमएन और आयरन सल्फर, देख कैरियर हो गया। उसके बाद एक एक्स्ट्रा कैरियर क्या होता है, यूबिक्विनिन होता है, यूबिक्विनिन हो गया, ठीक है।
फिर ये पास करता है इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से। तो एक चीज यहाँ पे NCERT में मुझे मेरे हिसाब से गड़बड़ लिखा हुआ है कि यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन है ना, यहाँ पे चार नहीं, यहाँ पे प्रोटॉन नहीं, चार, दो प्रोटॉन होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे भी ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे देख, जैसे एक एनएडीएच चला, तो एक एनएडीएच चला तो यहाँ पे दो प्रोटॉन पंप किया, प्लस यहाँ से जब इलेक्ट्रॉन पास करता है तो यहाँ से दो प्रोटॉन पंप पास किया, फिर यही इलेक्ट्रॉन देख यहाँ से साइटोक्रोम सी से साइटोक्रोम सी, फिर कॉपर साइटोक्रोम ए से साइटोक्रोम बी में जब पास होता है तो ये दो प्रोटॉन और पास कर दिया। तो कहने का मतलब एक मॉलिक्यूल्स जो एनएडीएच है वो छह मॉलिक्यूल्स, छह प्रोटॉन्स को पंप करता है। अब फाइनली ये जो इलेक्ट्रॉन्स था, जो इलेक्ट्रॉन्स जो यहाँ से चला था एनएडीएच से, देखो इन्हें ध्यान से देखना, एनएडीएच से चला था, उसको एक्सेप्ट कौन करता है, देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन करता है। तो फाइनली ऑक्सीजन जो है वो इस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है और यहाँ पे <clears throat> water का सिंथेसिस कर देता है तुम्हारा इसमें, ठीक है। तो ऑक्सीजन क्या हो गया, इसका टर्मिनल रोल हो गया, बीच में कहीं नहीं। तो अभी तक जैसे हम लोग पढ़ रहे थे एरोबिक RESPIRATION, तो एरोबिक RESPIRATION में ऑक्सीजन एज सच कहीं यूज तो नहीं हो रहा था, लेकिन उसका टर्मिनल रोल होता है। तो अगर मान लो कि इस एनएडीएच के थ्रू कोई जो इलेक्ट्रॉन निकलता है उसको फाइनली एक्सेप्ट करने वाला ऑक्सीजन नहीं होगा, तो फिर एनएडीएच बनेगा नहीं इतना सारा। इस वजह से तेरा लिंक रिएक्शन और जो ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल्स होता है वो होगा ही नहीं तुम्हारा, ठीक है, वो होगा ही नहीं तुम्हारा उसमें केसेस में, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। तो इस वजह से इसको कहते हैं ऑक्सीजन को कि इसका टर्मिनल रोल होता है। तो देख यहाँ से एक बार देखो, एक मॉलिक्यूल्स जो एनएडीएच है वो कितने सिक्स प्रोटॉन्स को पंप करता है, और दो प्रोटॉन जो है, ध्यान रखना, दो प्रोटॉन जो है जब पंप होता है तो एक एटीपी बनाता है, ठीक है। इस तरह से सिक्स प्रोटॉन जब पंप करेगा तो कितना बना देगा जी, थ्री एटीपी, ठीक है ना, थ्री एटीपी। दैट मीन्स क्या हुआ कि वन एनएडीएच जो है ये क्या करता है, थ्री एटीपी बनाता है, थ्री एटीपी बनाता है, ठीक है। चलो अब आता है एनएडीएच का, एफएडीएच का, सॉरी। तो देख एफएडीएच को रिसीव कौन कर रहा है, देख यहाँ पे रिसीव करने वाला है कौन है, ये है तेरा ये वाला तुम्हारा सक्सीनेट जो है ना, तो सक्सीनेट जो होता है ये रिसीव करता है एफएडीएच को, एफएडीएच2 जो था उसको रिसीव करता है और फ्यूमरेट में इसको चेंज कर दिया। और इसके थ्रू जो प्रोटॉन था और, और हाइड्रोजन था वो इंटर करता है, और वो देख पहले गया यहाँ से, तो ये दो प्रोटॉन यहाँ पंप किया, मैं इसको दूसरे कलर से लिख देता हूँ, ठीक है, ये दो प्रोटॉन पंप किया यहाँ पे, ठीक है, प्लस इसलिए यहाँ पे चार लिखा हुआ तो ठीक था। फिर ये इलेक्ट्रॉन देख वापस से इस तरह से पास होता हुआ यहाँ से जब पास करता है तो फिर से यहाँ पे दो प्रोटॉन पंप करता है, और फाइनली इसका भी ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन जो होता है एफएडीएच का, ये एफएडीएच यहाँ पे इंटर करता है, एफएडीएच का कॉम्प्लेक्स टू करता है, सक्सिनिक डिहाइड्रोजनेज रिसीव करता है और उसको फिर इलेक्ट्रो ऑक्सीजन फाइनली रिसीव करता है और वाटर का फॉर्मेशन कर देता है। तो इस हिसाब से क्या देखा हम लोगों ने कि एक मॉलिक्यूल्स एफएडीएच जो है, एफ ए डी एच टू लिख देते हैं, तो ये सिर्फ कितना, चार प्रोटॉन पंप करता है, ठीक है, चार प्रोटॉन्स। और इस तरह से देख चार प्रोटॉन्स क्या करेगा, ये सिर्फ और सिर्फ दो ही एटीपी बनाता है। तो इस तरह से हम लोग क्या बोला कि वन एफ ए डी एच जो है ये सिर्फ दो एटीपी बनाता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, देख अच्छे से देख, देख ये जो कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स वन है इसने एनएडीएच को रिसीव किया और कॉम्प्लेक्स टू है एफएडीएच को रिसीव करता है। तो देख यहाँ पे ये दो प्रोटॉन ही पंप किया था, बट इसने क्या किया, यहाँ से स्टार्ट करता है तो दो और दो चार प्रोटॉन ही पंप कर पाता है, ठीक है, दो और दो चार प्रोटॉन। और ये चार प्रोटॉन जब पास करेगा तो देख दो, दो प्रोटॉन जब पास करता है तो एक एटीपी का सिंथेसिस करता है, ठीक है। तो उसी का समराइज फॉर्म है, एग्जाम में लिखने के लिए भी ये ठीक है। तो अगर ये लिखोगे तो फिर तुम्हें वो कॉम्प्लेक्स अलग से लिखना पड़ेगा, ये वाला टेबल पहले लिखना पड़ेगा कि किसमें कौन कौन सा कैरियर है। तो देखना यही सब कैरियर मिल जाएगा, अच्छे से देखोगे ना थोड़ा अपने NCERT बुक में, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा छोटा छोटा दिख रहा तो अच्छे से दिख जाएगा तुम्हारे इसमें, ठीक है। तो ये था हम लोग का Electron Transport System और अल्टीमेटली इसे एटीपी। तो अब एटीपी सिंथेसिस करने के लिए यहाँ पे <clears throat> ये देख NCERT में अलग से बनाया हुआ है और एक एक ये इसको इंटीग्रेटेड फॉर्म में भी बनाया है। देख ये इंटीग्रेटेड फॉर्म, ये वाला ये जो दिख रहा है ना, तो अल्टीमेटली ये सारे के सारे एटी एनएडीएच जो है, ये सारे के सारे प्रोटॉन अल्टीमेटली जब ये प्रोटॉन यहाँ से पास होता है, देख पास हो रहा है ना, तो ये प्रोटॉन पास होता है तो एटीपी का सिंथेसिस करता है, क्योंकि ये F naught F one particle ATP synthetase enzyme होता है इनके पास, तो ये पास करता है तुम्हारा। देखिए यहाँ पे ना high proton to low proton gradient की तरफ मूव करता है इस तरह से, तो इलेक्ट्रिक ग्रेडियंट जो होता है उसके हिसाब से ये प्रोटॉन पंप होता है, तो जाके एटीपी का सिंथेसिस होता है तुम्हारा, ठीक है। <clears throat> तो वहीं पे देख लिखा भी है, for each ATP two protons phase passes through the F naught F one particles, और यहाँ से इलेक्ट्रॉन ग्रेडियंट जो भी है इसे एटीपी का सिंथेसिस होता है। तो इस वजह से हमने बोल रहे थे कि वन एनएडीएच जो तीन एटीपी और वन एफएडीएच दो एटीपी का सिंथेसिस करता है। ओके, ये आउटर मेम्ब्रेन है, इनर माइटोकॉन्ड्रियल, और इधर मैट्रिक्स है, मतलब यहाँ पे प्रोटॉन ग्रेडियंट जो इधर से इधर पास कर रहा होगा, एरो यहाँ पे दिया नहीं, इधर से इधर प्रोटॉन पास कर रहा होगा, ठीक है। बाकी वो ऑक्सीजन का टर्मिनल रोल का क्या मतलब था, देख role of oxygen in the anaerobic respirations, role limited होता है टू द टर्मिनल स्टेप, और ऑक्सीजन क्या टर्मिनल एक्सेप्टर होता है इलेक्ट्रॉन्स का, that is whole process is derive by the oxygen, और oxygen remove protons into the form of the hydrogens H two O from the mitochondrial matrix, from the कहां से, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स से पास करता है तुम्हारा इसमें, ठीक है। कोई दिक्कत है यहां तक?
<clears throat> बोलो।
No sir.
तो टर्मिनल रोल होता है, देख ये पूरा, देख भलो टर्मिनल रोल है, लेकिन ये पूरा जो प्रोसेस है ये ड्राइव कौन कर रहा है, ऑक्सीजन कर रहा है। तो मान लिया अगर ऑक्सीजन नहीं होता फिर एनएडीएच की जरूरत ही नहीं होती, तो एनएडीएच का सिंथेसिस नहीं होता, that means वो krebs cycle जो है वो ऑपरेट ही नहीं होता। समझ आ रहा? क्योंकि krebs cycle में ही छः बनता है ना, एक ग्लूकोज से कितना छः बनता है तुम्हारा एनएडीएच और दो एफएडीएच बनता है, मतलब छः दो आठ टोटल बनता है, इस तरह का रिड्यूसिंग एजेंट्स बनता है तुम्हारा, ठीक है। अब आ जाते हैं इसमें उसी जो बैलेंस शीट है, तो बैलेंस शीट तो मैंने बहुत बार बना दिया, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना कि जब भी हम बैलेंस शीट बनाते हैं respiratory balance sheet का, तो उस टाइम पे हमें एटीपी काउंट करना होता है एक ग्लूकोज से, ठीक है। और कुछ एजम्पशंस है उसको तुम्हें फॉलो करना पड़ेगा, जैसे the all step of glycolysis, tricarboxylic acid, ETS sequentially क्या आता है ऑर्डर में होना चाहिए। NADH synthesized in glycolysis is transferred into the mitochondrial and undergo the oxidative phosphorylation. और इंटरमीडिएट जो पाथवे होता है not use in synthesis of the other compound, मतलब जो भी इंटरमीडिएट है, मतलब किसी दूसरे पाथवे से भी क्या होता है, krebs cycle में बहुत सारे मॉलिक्यूल्स इंटर करते हैं, तो उनको नहीं काउंट करना है। और only glucose is being respired, other alternative substances are not <clears throat> enter the pathway of the at any stages, किसी स्टेजेस में पास नहीं करने चाहिए, ठीक है। अब जो रिसीट है ये देखो कितनी बार बना है, देख glycolysis में दो एटीपी तो डायरेक्टली बना था, ठीक है ना, इसी को सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइजेशन कह रहे थे, और दो मॉलिक्यूल एनएडीएच बना था तो दो से छह एटीपी हो जाएगा। ऑक्सीडेटिव डिकार्बोक्सिलेशन मतलब ये जो लिंक रिएक्शन था, लिंक रिएक्शंस, तो लिंक रिएक्शन में दो एनएडीएच बना था और दो से छह बन जाएगा। और ट्राइकार्बोक्सिलेट में देख छह एनएडीएच बना था तो अठारह, और दो एफएडीएच तो, तो चार, और दो जीटीपी डायरेक्ट मतलब दो एटीपी मान लिया तो टोटल थर्टी एट एटीपी होता है। तो that means यहाँ पे दो एटीपी जो मॉलिक्यूल्स होता है स्पेंड ट्रांसपोर्टेशन में, कहाँ पे एनएडीएच से NADH molecules from the during the glycolysis. तो glycolysis में दो मॉलिक्यूल जो एनएडीएच बनता है ना, ध्यान रखना, दो मॉलिक्यूल एनएडीएच जब वो <clears throat> मतलब साइटोप्लाज्म से माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में एंटर करता है तो दो एटीपी खर्च हो जाता है। तो इस वजह से हम नेट कितना बोलते हैं, थर्टी एट एटीपी बोल देते हैं। कितना, थर्टी एट एटीपी बोल देते हैं। तो टोटल थर्टी एट एटीपी बनता है, ठीक है। <clears throat> तो नेट हो गया थर्टी एट पी। यहाँ पे एक चीज और जान लो तुम लोग थोड़ा सा एक्स्ट्रा इसको, ये NCERT में इतना ही है। एक होता है शटल सिस्टम। शटल सिस्टम का मतलब होता है, देख साइटोप्लाज्म से जो एनएडीएच बना था glycolysis प्रोसेस में, उसका ट्रांसपोर्टेशन जब होता है किसमें अंदर, मैट्रिक्स के अंदर, तो यहाँ पे इसी प्रोसेस को बोलते हैं शटल सिस्टम। तो यहाँ पे दो तरीके से होता है, एक होता है जैसे एनएडीएच और एनएडीएच के फॉर्म में ही जाता है तो ये छह एटीपी बनाता है, तो यहाँ पे थर्टी एटीपी बनता है। लेकिन अगर मान ले एनएडीएच जो है ये पहले एफएडीएच टू में कन्वर्ट हो जाए तो <clears throat> तो एफएडीएच में जहाँ पे कन्वर्ट होता है तो ये सिर्फ चार एटीपी बनाता है। तो यहाँ पे एक ग्लूकोज जो थर्टी एट एटीपी बना रहा था वो ही वो वन ग्लूकोज दो एटीपी कम बनाता है, जो कि दो यूज हो गया था, नहीं बोला था, तो वो हर जगह नहीं यूज होता है। ये होता है ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट शटल सिस्टम में यूज होता है, but malate aspartate shuttle system में यूज नहीं होता है तुम्हारा इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे most of the eukaryotic cells brain and nerve cells में चलता है ये तुम्हारा, और जो हार्ट सेल्स है, लीवर सेल्स है, स्प्लीन है, किडनी है, पेनक्रियाज है, उनमें ये normal malate aspartate shuttle system चलता है। यहाँ पे कोई भी लॉस नहीं होता, टोटल थर्टी एटीपी बनता है, ठीक है। तो ध्यान रखना, तो इसलिए बार बार देख कहीं कहीं बोलता है थर्टी एटीपी या थर्टी सिक्स एटीपी बनता है, तो थोड़ा कंफ्यूजिंग है, तो कंफ्यूजिंग ना होगा तो इसमें ध्यान रखना कि most of the eukaryotic cells और ब्रेन नर्व सेल्स में थर्टी सिक्स एटीपी बनेगा, और बाकी जो अदर सेल्स है जैसे हार्ट है, लीवर है, स्प्लीन है, किडनी है, पेनक्रियाज, उनमें थर्टी एट एटीपी बनता है। इस शटल सिस्टम को बोलते हैं मैलेट एस्पार्टेट, जहाँ पे एनएडीएच जब मेम्ब्रेन को क्रॉस करेगा तो एनएडीएच ही बन रहता है। लेकिन यहाँ पे glycerol three phosphate shuttle system में क्या होता है, जब एनएडीएच मेम्ब्रेन को शटल को क्रॉस करता है तो ये एफएडीएच में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, छोटा सा बात है। अब देखिए यहाँ पे फर्मेंटेशंस और एरोबिक रेस्पिरेशन को कंपेयर कर सकते हैं। ये तो हम लोगों ने पहले बता दिया कि यहाँ दो एटीपी ही बनता है और यहाँ पे टोटल थर्टी एट सिक्स एटीपी बन रहा है, या थर्टी एट भी बन सकता है, ठीक है, बन सकता है। दूसरा यहाँ पे पार्शियल ब्रेकडाउन होता है ग्लूकोज का, यहाँ पे कंप्लीटली ब्रेकडाउन होता है तो छह मॉलिक्यूल्स कार्बन डाइऑक्साइड बन जाता था, ये भी रिएक्शन हम लोगों ने कैलकुलेट किया था, और छह मॉलिक्यूल वाटर बनता है। एनएडीएच इज ऑक्सीडाइज, एनएडीएच में स्लोली, और यहाँ पे एनएडीएच ऑक्सीडाइज, एनएडीएच इज विगरसली, बहुत सारा बनता है तो बहुत ज्यादा तेजी से इसका ऑक्सीडेशन चलता रहता है तुम्हारा, ठीक है। जस्ट एक छोटा सा अब आ जाते हैं कि जैसे RESPIRATION पूछा जाए कि किस तरह का पाथवे, एरोबिक पाथवे है या एनारोबिक पाथवे है, तो एक्चुअली में ना तो ये एरोबिक पाथवे है ना, और ना तो एरोबिक है, सॉरी एरोबिक बोले ना तो, अरे क्या बोला, जैसे हम लोग से बचपन में क्या पूछा जाता था, बचपन मतलब नाइन टेंथ की बात कर रहा हूँ, कि RESPIRATION किस तरह का प्रोसेस हो, एनाबॉलिक या कैटाबॉलिक, तो हम लोग बोलते थे कैटाबॉलिक क्योंकि उसमें फूड का ब्रेकडाउन होता था। लेकिन एक्चुअली में ये ना तो कैटाबॉलिक है ना तो एनाबॉलिक है, इन दोनों के बीच वाला Amphibolic pathway होता है। कैसे, वही चीज यहाँ पे दिखाना है। देख RESPIRATION में, ठीक है, फैट, कार्बोहाइड्रेट या प्रोटीन तीनों एज ए सबस्ट्रेट होता है। कार्बोहाइड्रेट में जैसे शुगर होता है तो शुगर ये फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट से पायरुविक एसिड यहाँ तक पहुंचा, पायरुविक एसिड पायरुविक एसिड से ये एसिटाइल कोएंजाइम्स में बनता है, ठीक है। सिमिलरली जब फैट होता है तो फैट का जब ऑक्सीडेशन होता है तो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल, और ये अल्टीमेटली एसिटाइल कोएंजाइम बना के घुस जाता है krebs cycle में।
और प्रोटीन जो होता है, प्रोटीन का एमिनो एसिड्स ये पायरुविक एसिड में और पायरुविक एसिड किसमें, तेरा krebs cycle में घुस जाता है। तो इस तरह से ये साइकिल चला। अब ये जो krebs cycle जो चल रहा है, इस क्रेब साइकिल्स में ये तो कैटाबॉलिक प्रोसेस दिख रहा हम लोग को यहाँ तक, ये है कैटाबॉलिक प्रोसेस। बट अब ये जो krebs cycle है जिसमें क्या हो रहा था, मैलिक एसिड, साइट्रेट, साइट्रेट से आइसोसाइट्रेट, कीटो, ये सब चल रहा था, ठीक है। हम लोगों ने देखो क्या पढ़ा था, ये ऑक्सिलो एसिडिक एसिड, फिर साइट्रिक एसिड, फिर साइट्रिक एसिड के बाद alpha ketoglutarate, alpha ketoglutarate succinate में, सक्सीनेट फ्यूमरेट में, और फ्यूमरेट मैलेट में, और मैलेट ऑक्सिलो एसिटेट में। बाकी तुम लोग छोड़ देना ये सब, ठीक है। क्या था जो वहां पे था उसी पाथवे। तो इस पाथवे में देख क्या होता है, ये जो तेरा ऑक्सिलो एसिडिक एसिड है ये एस्पार्टिक एसिड, पायरिमिडीन, एल्कलॉइड का सिंथेसिस करता है, एसिटाइल कोएंजाइम, फैटी एसिड्स, ठीक है ना, कैरोटेनॉइड, ग्लिसरिक एसिड्स माने जी जिब्रेलिक एसिड्स और टर्पिन्स का सिंथेसिस करता है, अल्फा कीटोग्लूटारेट, ग्लूटामिक एसिड वगैरह का सिंथेसिस करता है, और सक्सिनाइल कोएंजाइम, क्लोरो, क्लो, साइटोक्रोम और क्लोरोफिल का सिंथेसिस करता है। तो इस यहाँ पे क्या हो गया, ये सिंथेसिस हो रहा है और वहां पे ब्रेकडाउन हो रहा था, तो दोनों को मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, Amphibolic pathway. तो यहाँ पे सिंथेसिस चल रहा है और वहां पे ब्रेकडाउन चल रहा था, तो that's why respiration consider as a amphibolic process कहते हैं। लास्ट टॉपिक है हम लोगों का Respiratory quotient. तो Respiratory quotient एक्चुअली में क्या होता है कि ये रेशियो होता है कि कितना अमाउंट ऑफ वॉल्यूम निकला है और कितना अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन कंज्यूम हुआ है। तो ये इवॉल्व और ये कंज्यूम्स वाला जो पार्ट है उसको रिप्रेजेंट करता है, दोनों का रेशियो होता है, ठीक है। और Respiratory quotient डिपेंड अपन करता है टाइप ऑफ रेस्पिरेटरी सब्सटेंस। जैसे पहला लेते हैं Respiratory quotient किसका, आर क्यू ले लेते हैं कार्बोहाइड्रेट का। तो कार्बोहाइड्रेट का वन होता है। कैसे होता है भाई, देखो ये रिएक्शन हो गया बैलेंस रिएक्शन, तो छह मॉलिक्यूल्स कार्बन सॉरी छह मॉलिक्यूल ऑक्सीजन कंज्यूम होता है और छह मॉलिक्यूल्स ऑक्सीजन निकलता है, तो सिक्स बाई सिक्स क्या हो जाएगा वन, तो इसका आर क्यू कितना है वन होता है। लेकिन अगर हम फैट का लेते हैं तो फैट में जैसे एक रिएक्शन लिखा है वहां तुम्हारा, ये ट्राई पाल्मिटीन्स एक फैटी एसिड्स है, तो इस फैटी एसिड्स का जब होता है तो 102 कार्बन डाइऑक्साइड और 145 कार्बन डाइऑक्साइड कंज्यूम, तो ये कंज्यूम हुआ और ये इवॉल्व हुआ, तो यहाँ पर रेशियो निकालते हैं तो 0.7 आता है तुम्हारा। तो that means कह सकते हैं कितना होता है, लेस देन वन होता है। उसी तरह से आर क्यू हम निकालते हैं किसका, प्रोटीन का, तो प्रोटीन का नाइन होता है, क्या होगा, नाइन होता है इसमें, ठीक है। <clears throat> उसी तरह से ऑर्गेनिक एसिड्स का निकालेंगे तो ऑर्गेनिक एसिड्स का भी क्या रहेगा तेरा, मोर देन वन रहता है, ऑर्गेनिक एसिड्स का मोर देन वन रहता है। मोर देन वन का मतलब वन पॉइंट फाइव है ना, समथिंग इस तरह से रहता है तुम्हारा इसमें, ठीक है। और अगर हम मान लें जैसे तुमसे पूछता है, चलो बताइए, बताओ भाई एनारोबिक रिस्पायरेशन का बताओ, एना एरोबिक रिस्पायरेशंस का आरक्यू बताना है, ठीक है। Respiratory quotients, दो कार्बन डाइऑक्साइड निकल जा रहा था और एक भी ऑक्सीजन कंज्यूम नहीं हो रहा था, तो यहाँ पे समथिंग बटा समथिंग बटा जीरो क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाता है, इनफाइनाइट हो जाएगा एनारोबिक रिस्पायरेशंस के लिए, ठीक है। उसी तरह से मान ले krebs cycles के लिए कोई पूछता है, चलो बताओ भाई ये छठा नंबर है, सी ए एम कैम प्लांट्स के लिए बताओ। तो कैम प्लांट्स क्या करता है तुम्हारा कि कार्बन डाइऑक्साइड को निकालता ही नहीं है, ये सारे कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करता है, अपने अंदर ही यूटिलाइज कर लेता है, ठीक है। तो इसमें आर क्यू क्या हो जाएगा, जीरो कार्बन डाइऑक्साइड और कुछ भी नंबर मान लेते हैं तीन दो कुछ भी मान लो नंबर, ऑक्सीजन निकलता है, तो जीरो बटा समथिंग क्या हो जाएगा तुम्हारा इसमें जीरो, तो आर क्यू क्या होता है krebs cycle के लिए जीरो हो जाएगा तुम्हारा इसमें, ठीक है।